तो आपका स्वागत है हमारे इस चैनल में तो देखिए दोस्तों यह हमारे पास बीजल इंजन आया हुआ है एक हॉंडा सिटी का तो यह हमने ओपन कर लिया है यह ओपन किया है बेसिकली इसका जो ओवर हॉल होना है इंजन इसका क्रैंक लग चुका है गाड़ी का तो यह कि भी हमने क्लीनिंग कर दी है अब इसका जो इसकी क्लीनिंग चल रही है पिस्टन्स वगारा की यह पिस्टन्स वगारा की क्लीनिंग हो रही है प्रॉपर त्रीके से तो अब इसकी क्लीनिंग की जा रही है जो यह क्लीन हो जाएगा तो उसके बाद हम काम करेंगे इस पर और यह भी खिली वाटुन हो चुका है यहाँ किया एहा है यह कंबाद Cash है ूध Silver टेयिक है प्र attachments किस तरह से अच्छे तरीक्षिक है तो ये चोटाय मूटा काम थी अचर आपि कि झालन प्रवर धी तो तो प्लिनिंग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है उसमें, cleaning अगर आपके engine की सही रहेगी उसी के बेश पे आगे engine आपका उतना ही perfect काम करेगा उतना ही perfect चलेगा और बिलकुल नया जैसा हो जाएगा जैसे आप नहीं गाड़ी use करते हैं उसी तरह से engine इसका perfect हो जाएगा क्योंकि इसकी oil gallery रहती है इनको क्लीन किया जाता है प्रॉपर तरीके से साफ करके इसको किया जाता है कि इससे ऑईल का तेल वगरा वो भी प्रॉपर तरीके से चले ऑईल जैट में भी तेल प्रॉपर तरीके से आए हर तरफ से तेल इसका जो है वो आए तो दोस्तो अब इसकी क्लीनिंग हम कर चुके ह इसकी क्लीनिंग भी हो चुकी है और यह जो चोटे मोटे पार्ट्स हैं यह देखिए जैसी की यह है यह प्रका जो है इसको क्लीन किया जा रहा है यह अब क्लीन होंगे और पिस्टन हमने आपको दिखा दिखा दिया पिस्टन भी हम क्लीन कर जुके हैं यह देखिए पिस्टन दिखिए केतने अच्छे तरिके से साफ किये हैं तो आइए दोसłों कि झाते हैं तो आपको आपको पूरा इसका आगली कर लिया गया है तो हवा गो एक वुड़ ऊजा रहे हैं तो कि देखें लिए कोई बी डस्त में बहुत रही ही वह साफ हो जाएगा है यह साफ हो चुपे हैं यह तीसरा है यह देखें जो आइल में हिख्वी हिज्प में है वह साफ हो रहा है कि यह भी हमने साथ कर लिये और यह इसका कि इखारे की शीचों इसके हैं इसका फोर्टी के हैं कर लिए दोसर शी ची को संसरय से की उसके इसके खोगाव, अगयरा कि अधार, चीचा कि इखा ओए एक प्रेश्चों कावण मारी जाया है विइसको संसरय स्थक्या है जाने साथ सकत से बतान कि पोबाए ह आप टाकाद के बॉबए आधए gefास्ष्चों क Calvin इसके हर ऑईल गैलरी में हवा मारी जारी की प्रॉपर प्रिके से साफ हो जाएगा जिसमें कोई गंद बगारा रहेगा तो वो फील्म हो जाएगा ये इसको भी हम यहां से भी हमें हवा कर देखिए खूरा कर दिया है फोड़ा पूल जो पूल जो रहता था था वो हमने अभी किया है पहले इसको क्लीन कर दिया गया है तो दोस्तों अब हम आपको इसको दिखाते हैं कि इस तरह से इसके सुराख हम चेक कर सकते हैं कि प्रॉपर तरीके से यह देखिए हमने एक सिलाई रखी है नॉर्मल तरीके से हम चेक कर लेंगे इसको यह देखिए इस तरह से हम चेक करेंगे हमने एक सिलाई रखी है और यहां से देखिए हम इसको जब गुसा रहे हैं तो यह दूसरी साइड से बाहर आ रहा है मतलब इसका जो ऑईल गैली वो ओके है साफ हो चुका है कहीं से बंद नहीं है यहां से हमने जेखिए हम ने चलाई चूसरी यह दूसरे साइड से आप को दिखरी हो गी यह हम अब दिखाथे यह देखिए दोस्तों से इस में अब आगे से दिखाते हैं आप को चलिए क्रैंक को हमने जो पल्स प्लेट होती है क्रैंक प्ल्स प्लेट ये लगा दी है ये देखी ये लगा दी है बेसिकली इसमें एक सेंसर लगा रहाता है और यहाँ बेशिक्वाइच यहाँ पे इसका एक च्चोटा सा कट रहता है रोटेशन बगारा का पता जलता है यह सारा इसी का काम होता है और यह देखिए यहां पे इसके सारे छोटे छोटे यह तीज बगारा है और यह कटे रहते हैं तो इसी एरिया से सेंसर जो होता है सेंस कर लेता है रोटेशन इसकी तो यह इसके बैरिंग्स बगारा में जाएगा यह देखिए यह अपर और लोवर बैरिंग्स रहते हैं यह लोवर वाले हैं यह यह अपर है और इसके नीचे जो रहते हैं और लोवर रहते हैं में बैरिंग्स क्लीन करके अब हम चेक कर रहे हैं इसको यह देखिए तो यह अपर बैरिंग साफ कर दिये हैं और लगा भी दिये हैं यह देखिए इसको यह देखिए यह लगा दिये हैं यह सारे अपर बैरिंग्स हैं में बैरिंग्स जो क्रैंक के लिए लगे रहते हैं यह देखिए यह हमने कर दिये हैं अब इसको थोड़ा थोड़ा हम आइलिंग करेंगे यह आइलिंग की जा रही है इसकी आइलिंग कर दी है अब इस पे यह हमने क्रैंक रख दिया है यह देखिए अब इसको गुमा के चेक किया जा रहा है यह इसका पल्च प्लेट है जैसा कि हमने आपको बताया था इसका काम क्या होता है फ्रैंक की रोटेशन उगरा पल्स फगरा चेक चरने के लिए रहता है यह इसको भी हमने आइलिंग उगरा कर दी है यह दोस्तों इसके थर्स्ट वाशल है तो दोस्तों यह थर्स्ट वाशल्स है यह इसकी जो थर्स्ट प्ले होती है उसके लिए होते है यह अब इसको आइल करके हम लगा रहे हैं यह देखे आइलिंग कर दी है यह यहाँ पर हमने इंस्टॉल कर दी है यह देखे इससे जो प्ले वगरा गर रहता है क्रैंक का उसके लिए होते हैं यह यह क्रैंक का जो प्ले सेट करने के लिए रहते हैं यह प्लो करेंडी है यह तो दोस्तो में इसका मेंन कैप है इसमें इसमें लुइर जो लगा दी है यह की में शेम केंट का सबस्द्द गांः सेधों lanceल जगा दी है यह दिखेंग है है अब यह मेंन कैप उपर से हम लगा देंगे इसको जिससे यह क्रेंक अपनी जगा सेट हो जाएगी और इंस्टॉल हो जाएगी यहां पर देखिए एक एक लग चुका है इसी तरह से हम जो यह इसके मेंन कैप सुगा रहा है तो हम इंस्टॉल कर लेंगे तो दोस्तों यह लास्ट डू मेंन कैप है वो भी हमने लगा दिया है अब इसको बोल्ड्स वगज़ा हैं यह देखिए ये बोल्ड्स है इसके यह भी हमने क्लीन करके रखे हूएं इसको भी ऑईल लगाकर हम प्रॉपर तरिके से टॉरक देके इसको सेट करतेगया तो दोस्तों इसकी भी एक टॉर्ड्क रहती है व्हू happened in बोल्ट्स यारा की एक टॉर्क रेती है उतनी लिखन तल्क पे आपको इसको बंद करना रहता है इससे जादा नहीं होता है नहीं उतल भाग तो इसी तरहbs conna म्येंदा उसी तरह से व creek भी उझायरा की इसको एह प्रॉपर तरीके से टॉर्क देके भाख देंगे तो देखिए दोस्टो हमने सारे इसके बोल्ट्स को गणा दिए हैं और ये हमारा टॉर्क्रेंच है इसी से हम इसको टॉर्क देएंगे ये बोल्ट्स को गणा को तो दोस्तों पहले हम ऐसे ही हलका हलका इसको टाइट कर लेंगे एक नॉर्मल जो रैंच रहता है उससे तो जब टॉर्क देनी होगी लास्ट में इसको तो फिर हम टॉर्क रैंच का इस्तेमाल करेंगे पहले थोड़ा थोड़ा जो पूरा उपन है इसलिए हम इसके नाट तो दोस्तो इसी तरह से पूरे हम टाइट कर लेंगे तो देखिए दोस्तो सारे बोड्स हमने टाइट कर दी हैं सारे बोड्स जो है टाइट हो चुके हैं अब इसको टार्क रंच के साथ ही हम हम इसको टाइट करेंगे तो टाइट करने का में मतलब यही होता है कि जो इसके में बैरिंग्स वगारा रहते हैं वो ज्यादा टाइट ना हो जाएं जिसकी वज़ए से जो बैरिंग्स रहते हैं वो जल्दी गिस भी सकते हैं और इसका जो पले है वो भी प्रॉपर सही नहीं होगा और इसका जो क्रेंक狀ा उप्ल। हो जाम हो सकता है और इसका यह जो बोल्ट सुगेर셔서ए यह बड़ा एक ही तरह के ठाइट होंगे और जोगी से है तो अलोगा इस एक्ष्रा प्लें नहीं हुआ है अगर हम बिण टर्क क्रेंच से करते तो इसमें नाइस का भी कंसर्ण रहता है कि का करन कि हम एक प्राइब प्राइक से क्रेंच से कांडकर सी बिण हैं건 हम से का यहां से का वे तो दोस्तों यह देखिए इसका सिलंडर है अब यहां पे जो है पिस्टन इंस्टाल किये जाएंगे यही वो एरिया होता है जिसमें पिस्टन उपर नीचे होते हैं और अपना काम करते हैं यह रेखिए अब इसका जो हम चेक कर रहे हैं पिस्टन अंदर डालके की प्रॉपर त्रीके से ठीक है यह देखिए इसको गुमा के देखा जा रहा है यह प्रॉपर ओके है या नहीं है तो यह ओके है तो दोस्तों यह इसके कनेक्टिंग डॉड के बेरिंग्स है वो इंस्टाल हो रहे हैं इसी तरह से हम सारे कनेक्टिंग डॉड के बेरिंग्स इंस्टाल कर लेंगे इसको भी कर दिया इसको भी कर दिया यह देखिए इसी त तो देखिए दोस्तों अब ये बैरिंग्स वगारा हमने इंस्टॉल करनी है अब ये इसके रिंग वगा रहा है ये लगाए जाएंगे ये रिंग हम लगाएंगे पिस्टों रिंग है तो दोस्तों रिंग है जैसे हम एक वगाएंगे वाएंगे अपिस्टों छी ब मात्व है लगा जाएंगे ये इसके रिंग्सर्णी है कर दोस्तों कर देखिए पित आप में पिस्टन निंग लगा लिया हैं अब इसी तरह से हम बाकी पिस्टन निंग को भी लगा लें के शिराब तो दोस्तो अब हमने स्लेंडर अगग एसका स्लेंडर को आइल लगा दिया है और इसका पिस्टन और पर्लिल में, आइल के साथ चाहरा इसको उब्पटा हम आइल करेंगे इसको इस अब इसको पृपरिके से स्लेंडर अब belt here, चैले इन्सुनां में यह कूल मी, चैल दो देखिए तो दोस्टों ये एक रिंग क्लम्प एए देखिए इसके साथ इसको पहले यहां पे लगाया जाएगा रिंग प्रेस हो जाएंगे जिस से और पॉपर्डी कैसे लग जाएंगे जेए तो इस तरह से हम लगा रहेंगे यह देखिए और यहां से इसको टाइट किया जाएगा यह हमने टाइट कर दिया है टाइट कर दिया हमने अब इसको किसी चीज की मदद से यह इसका विंसन यह रिखिय अंदर चला गया है यहां से ब कौ Alexa नीचे की तरफ से यहां पर आ चुका है देखिए दोस्तों यहां पर आ चुकर है अब करेंक्शाफट एका की यहाँ जाएगा अभर जोड़ इसका के उपर लगाकर को पाइल लगा निगे और पॉपर तहसले Boston के सिरे जोड़ लग डिंगे है कुबोर्बट दि मुटेश एक ऑम इस्टेन खी जोडनागी है ओड मोड देंगे तो अब हम इसको जोड़के फिर आपको बताते है Bach इसी ताइक बलस तो आपको ख़े खेवागो पिस्टिन और के शाह बलस बैंब लेगा है और यह सो गिस पॉरपर तरीके से टॉर्क डेख टाइड कर लेंगे सारे piston को कि दोस्तों हमारे इंस्टॉल हो तुके हैं बस ये लास्ट पिस्टन जो है वो रह गया इंस्टॉल में बस इसको लगाएंगे अब इसी तरह से इंस्टॉल करके अब आपको दिखाते हैं तो दोस्तों यह अब कनेक्टिंग डॉट्स की जो कैप्स हुगा रहा है वो टाइट की जा रही है टॉट्क रेंच से इसी तरह से हम सारे सारे बोट्स वगारा को टाइट कर लेंगे जो टॉर्क है इसकी 20 न्यूट्र मीटर है उसी साफ से हम इसको टॉर्क देके सारी कैप्स को टाइट कर देंगे तो देखिए और यह टाइट वगारा करके हम आपको दिखाते हैं इस तरह से हमने सारे पिस्टन्स वगारा इसके लगा दिये हैं और यह जो कनेक्टिंग डॉट्स के कैप वगारा थे बाकी कैप्स थे क्रैंक क्रैंक शॉफ्ट के वो भी इंस्टॉल कर दिये हैं तो भी हम इसको गुमाके चेक कर रहे हैं कि इसकी रोटेशन्स वगारा जो अब इसका आगे का काम किया जायेगा और इस वीडियो में हमने आपको यही बताए की reckी किस तरह से यह असेंपल किया जाता है किस तरह से क्रेंग लगाई जाती है पिस्टन लगाई जाते हैं के उपर से कनेक्टिंग जो कैप्स होते हैं रोट के लगाया जाते हैं तो धन्यवाद दोस्तों फिर मिलेंगे ऐसे ही एक नई वीडियो के साथ